जय हिंद दोस्तों, if you are preparing for CUET 2024 then this video is going to be absolutely very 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 important for you, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको पांच CUET के इतने इंपॉर्टेंट और इतने बड़े अपडेट बताऊंगा जिनको जाने बिना आप CUET एग्जाम निकालना तो दूर, आप CUET एग्जाम में बैठ भी नहीं सकते हो। ये इतने इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं और आपको अपनी प्लानिंग, स्ट्रैटेजी, सारी चीजें इन सभी अपडेट्स के अकॉर्डिंगली बनाना है। बात खत्म। और आज की वीडियो में मैं आपको सारी चीजें A to Z step by step clear कर दूंगा और मैं आपको वादा करता हूं कि जब तक आपका एडमिशन भारत के टॉप यूनिवर्सिटी या कॉलेज में नहीं हो जाएगा तब तक मैं आपका साथ नहीं छोड़ूंगा, इसका मैं वादा करता हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला, जो सबसे पहला और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है आज की वीडियो का, वो है ऑफिशियल SYLLABUS आपका आउट हो चुका है CUET एग्जाम का। आपके CUET एग्जाम का ऑफिशियल SYLLABUS बिना जाने हुए आप अपनी पढ़ाई नहीं शुरू कर सकते, चाहे कोई सा भी डोमेन हो, लैंग्वेज हो या फिर जनरल टेस्ट। ये ऑफिशियल SYLLABUS आपको कहां मिलेगा? इसके लिए आपको CUET के वेबसाइट पे जाना है, ठीक जहां पर आप अपनी एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहे हो, कहीं और नहीं, जहां पर CUET की रजिस्ट्रेशन हो रही है उसी वेबसाइट पे आपको जाना है और वहां पर आपको एक SYLLABUS नाम का टैब दिखेगा। इस SYLLABUS नाम के टैब को आपको क्लिक करना है और यहां पर आपके सामने सभी सब्जेक्ट खुल जाएंगे, जैसे कि अकाउंटेंसी, एग्रीकल्चर, उसके बाद आपका physics, political science, biology, business study, chemistry, सारी चीजें, जितने भी सब्जेक्ट, जितने भी डोमेन, लैंग्वेज, जनरल टेस्ट जो भी इस साल CUET में अवेलेबल है वो सभी सब्जेक्ट के नाम यहां खुल जाएंगे। आप डायरेक्ट इस पे क्लिक करोगे और उस सब्जेक्ट का प्रॉपर पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा, उस डोमेन का, उस लैंग्वेज का, और आप देख सकते हो कि कौन-कौन सा चैप्टर पढ़ना है। मैं बार-बार बता दूं कि प्लीज कोई भी सीबीएसई का बच्चा है ये मत सोचना कि सिर्फ आपके सीबीएसई वाला ही SYLLABUS आ सकता है, या फिर कोई किसी पर्टिकुलर बोर्ड का बच्चा ये मत समझना कि आपका SYLLABUS ही आएगा। नहीं, जरूरी नहीं है। CUET common university entrance test है तो इसके SYLLABUS में हो सकता है कि आपके क्लास का डिलीटेड चैप्टर भी आए, वो आपको यहां दिख जाएगा। क्लियर? Very good. सेकंड, जो सबसे बड़ा अपडेट है आज के समय कि आपका ये जो Exam Date है यहां पर ये चेंज भी हो सकता है और एक न्यू Exam Date आ सकता है। न्यू Exam Date, ये बात मैंने लास्ट वीडियो में भी बताई थी, बट बहुत बच्चों को समझ नहीं आया था। मैं आपको बता दूं कि अभी जो आपका एग्जाम का डेट आया है वो आपका टेंटेटिव Exam Date है। टेंटेटिव मतलब इट कुड बी चेंज, ये चेंज हो सकता है। क्यों चेंज हो सकता है? क्योंकि इलेक्शंस, लोकसभा के इलेक्शंस सामने है और इलेक्शन देना बहुत जरूरी है लोगों के लिए, और इलेक्शन के चक्कर में आपका एग्जाम हो सकता है थोड़ा डिले हो। यहां पर जब आप इस आर्टिकल को पढ़ोगे तो यहां पर यह टाइम्स ऑफ इंडिया की आर्टिकल है, साफ लिख रखा है कि the common university entrance test for under graduate वगैरह वगैरह exam dates may undergo changes due to the upcoming Lok Sabha elections. Exam date change हो सकता है इलेक्शन के वजह से।
और आपके प्रोस्पेक्टस में भी सब्जेक्ट टू चेंज लिखा है। तो जो आपका डेट है ना फिफ्टींथ मई से लेकर थर्टी फ़र्स्ट ऑफ़ मई तक, गारंटी नहीं है कि वो होगा, लेकिन आपको अपनी तैयारी उसके अकॉर्डिंग में ही करना है। ये बात अपने दिमाग में कान खोलकर सुन लो, उसी के अकॉर्डिंग तुमको अपनी तैयारी करना है। और अगर डेट एक्सटेंड हो जाता है तो ये अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन आपको तैयारी अभी तक उतना डेट ही लेकर चलना है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं एक क्लियर बात आपको बता दूँ, थर्ड नंबर अपडेट जो है उसको बताने से पहले थर्ड नंबर अपडेट बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे पहले आप ये जान लो कि आपका जो CUET एग्जाम है, मैं कैलकुलेशन आपको दिखाता हूँ, आपका जो CUET एग्जाम है इसमें लगा लो भैया आपका 200 से भी प्लस यूनिवर्सिटीज है, ठीक है, और टोटल बच्चे जो रजिस्ट्रेशन करेंगे, जो टोटल स्टूडेंट्स होंगे CUET में, वो लगभग 15 लाख के आसपास होंगे। और जितने भी टॉप यूनिवर्सिटीज है ना, जैसे डीयू हो गया, बीएचयू हो गया, उसके बाद आपका एएमयू हो गया, ठीक है ना, एएमयू, जेएनयू, जामिया, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी जो भी है, उसमें लगभग 2 लाख के आसपास सीट्स है। तो ऐसे केस में आपको क्या लगता है कि कंपटीशन हाई नहीं है? 2 लाख के आसपास भारत के सभी टॉप यूनिवर्सिटी को मिला के सीट्स है, तो बाकी के 13 लाख बच्चों का क्या होगा? 15 लाख तो टोटल बच्चे अप्लाई करेंगे, 2 लाख तो सीट्स है टॉप यूनिवर्सिटीज में, और बाकी के बच्चे फिर कहां एडमिशन लेंगे? सिंपल सा लॉजिक है। बाकी के जो 13 लाख बच्चे हैं उनके करियर का क्या होगा, उनके प्लेसमेंट का क्या होगा? तो ऐसे केस में मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा कि प्लीज आप अपने लिए बैकअप क्रिएट करके चलिए। जैसे ही आपका Board Exam खत्म हो जाए, आप सिंपली COLLEGE VIDYA dot com पे जाकर, COLLEGE VIDYA डॉट कॉम, ठीक है, इस वेबसाइट पे जाकर आप भारत के किसी भी बड़े से बड़े यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हो, वो भी बिना Entrance Exam के। COLLEGE VIDYA डॉट कॉम आज के समय भारत का सबसे बड़ा ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है, open learning, online distance learning, जहां पर आप अपनी घर पर बैठ के पढ़ाई कर सकते हो। COLLEGE VIDYA डॉट कॉम में आज के समय 80 से भी ज्यादा यूनिवर्सिटीज लिस्टेड है। आप डायरेक्ट जाओगे, आपका एडमिशन वहां से पॉसिबल हो सकता है। कुछ भी आपको नहीं करना है, कोई Entrance Exam नहीं, कुछ भी नहीं। COLLEGE VIDYA की लिंक इस वीडियो के कमेंट में पिन है। अब कुछ बच्चों को यह लग रहा होगा, सही भैया तुम तो प्रमोशन कर रहे हो, सर ऐसा क्यों कर रहे हो, आप तो पेड प्रमोशन। नहीं भैया, नहीं कर रहा हूं मैं पेड प्रमोशन, मैं तुमको जेन्युइन चीज बता रहा हूं। अगर मुझे करना होता तो मैं क्या, अभी बड़े बड़े एडटेक वाले मुझे नहीं पकड़ रहे, कितने लोग मुझे बोल रहे हैं कि सर हमारा कोर्स दे दो, हमारा कोर्स भेज दो, कोर्स भेज दो। पैसा कमाना होता तो मैं उससे ज्यादा वहां छापता कोर्स बेचकर। लेकिन मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूं कि आप बिना यूनिवर्सिटी Entrance Exam के भी, CUET के भी भारत के टॉप यूनिवर्सिटी में पढ़ सकते हो COLLEGE VIDYA के थ्रू। सिंपल सा लॉजिक है। तो आप COLLEGE VIDYA के वेबसाइट पे जा सकते हो, जिसकी लिंक इस वीडियो के कमेंट में पिन है। और जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि सर अगर हमारा एडमिशन डीयू बीएचयू में हो गया तो भी तुम डुअल डिग्री कर सकते हो भैया, डुअल डिग्री मतलब तुम एक साथ दो दो डिग्री कर सकते हो। एक तुम अपना कॉलेज में ऑफलाइन जाके कर सकते हो एंड दूसरा तुम डिस्टेंस लर्निंग, ओपन लर्निंग घर पे बैठ के कर सकते हो। तुम्हारी फीस भी कम लगेगा, तुम्हारा प्लेसमेंट भी टॉप से टॉप जगह पर होगा। COLLEGE VIDYA डॉट कॉम के वेबसाइट पे तुमको हर एक चीज शो कर देगा एंड COLLEGE VIDYA डॉट कॉम वाले तुमको प्लेसमेंट सपोर्ट असिस्टेंस प्रोग्राम भी करवाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट में, जो कि तुम्हें मेरे लिंक के थ्रू मिलेगा, जो कि इस कमेंट में पिन है। तो जब तक तुम्हारा प्लेसमेंट नहीं हो जाता तब तक वो तुम्हारे साथ रहेंगे। ये सबसे बड़ा एडवांटेज। अब इसके बाद तुमको देखो क्लियर मैं बता रहा हूं, जो थर्ड सबसे बड़ा अपडेट है यहां पर वो है Moderate level exam, moderate level exam का जो लेवल है वो इस साल बहुत ज्यादा मॉडरेट होने वाला है। ऐसा क्यों? मैं बार बार बोल रहा हूं, इससे पहले भी मैंने बताया ताकि आप मोटिवेट हो सको। आपका मोटिवेशन मेरे, मेरे लिए सबसे प्राइम ऑब्जेक्टिव है। मैं आपको डरा करके कोई कोर्स नहीं बेचना चाहता हूं कि भैया इस साल का एग्जाम इतना टफ होगा, अगर आप हमारे बैच में इनरोल नहीं करोगे, फलाना X Y Z alpha batch, ये बैच वो बैच, ठीक है, ब्रह्मास्त्र बैच अगर आप नहीं करोगे तो आपका एग्जाम नहीं निकलेगा, ये वो वो सब बातें मैं नहीं कर रहा हूं। सिंपली आपको बता रहा हूं एकदम प्रैक्टिकल लॉजिकल बात कि खुद यूजीसी के चेयरमैन ने बोला है कि a moderate difficulty level in an entrance test for university admission can contribute to reducing students reliance on coaching centres. इसको साफ पढ़ो, यूजीसी के चेयरमैन ने खुद बोला है कि वो चाहते हैं कि बच्चों को कोचिंग पे डिपेंड ना होना पड़े, इसलिए एग्जाम का लेवल मॉडरेट बनाएंगे। अब तुम बोलोगे सर एग्जाम का लेवल अगर इजी होगा तो बच्चों के स्कोर ज्यादा आएंगे, स्कोर ज्यादा आएगा तो कट ऑफ भी होगा। हाँ, कट ऑफ होगा, कंपटीशन भी इंक्रीज करेगा, लेकिन तुम इस एग्जाम में बिना कोचिंग का अच्छा स्कोर कर सकते हो। और कोचिंग की जरूरत ही क्यों है? हमारे टेलीग्राम पे मैं तुमको बोल रहा हूं, तुमको बिना एक पैसे खर्च किए हमारा जो ये टेलीग्राम है UntoldMak, इसमें 16,700 से ज्यादा बच्चे जुड़े हुए आज के समय। इस टेलीग्राम पे मैं आपको free of cost mock test, notes, sample paper, previous year question और खुद पर्सनली मेंटोरशिप दे रहा हूं फ्री ऑफ कॉस्ट में, जिसके लिए आपको एक भी रुपए नहीं देना पड़ रहा है। और इस टेलीग्राम का लिंक इस कमेंट में पिन है, तो आपको किसी का भी पेड बैच ज्वाइन करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि यूजीसी ने खुद बोला है कि बच्चा खुद पढ़ के निकाल सकता है, उसको कोचिंग में डिपेंड होने का जरूरत नहीं है। फ्री में तुमको भैया सारी चीजें दे रहे हैं, फिर तुम क्यों किसी कोचिंग के ट्रैप में फंसोगे? अब it's up to you, तुमको क्या डिसीजन लेना है स्मार्टली वो तुम सोचो, बात खत्म। मैंने बता दिया, हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, 16,000 से ज्यादा बच्चे आज इसको ज्वाइन कर चुके हैं। अगली वीडियो में ये आंकड़ा 19-20 हजार से ज्यादा होगा, इसकी मैं गारंटी देता हूं, देख लेना तुम, ठीक है। अब जब आखिरी जो सेकंड लास्ट अपडेट है, अपडेट नंबर 4, वो कहता है कि भैया सब्जेक्ट जो क्राइटेरिया है वो आपको पता होना चाहिए कि किस यूनिवर्सिटी में, जैसे डीयू में जाना है तो कौन कौन सा सब्जेक्ट फॉर्म में फिल करना पड़ेगा, कौन सा पढ़ना पड़ेगा, यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद के लिए क्या है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के लिए क्या है, जेएनयू के लिए क्या है, इंदिरा गांधी के लिए क्या है। तो अगर आपको किसी भी यूनिवर्सिटी का Syllabus पता करना है, किसके लिए क्या पढ़ना है, तो आप जाओगे CUET के वेबसाइट पे, जहां आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म आया है, यहां पर आपका Syllabus वाला टैब है, आप Syllabus खोल के देख सकते हो, और यहां पर आपको यूनिवर्सिटी ऑप्शन मिलेगा, इस पे आप क्लिक करोगे यूनिवर्सिटी वाले टैब में और आपके सामने सभी यूनिवर्सिटी खुल जाएंगे जो CUET के अंदर आते हैं। अब इसमें जो भी यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन लेना है आप उस पर सिंपली क्लिक करके उसका रिक्वायरमेंट देख सकते हो। जैसे कि डीयू है, तो जैसे कि हमने यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली पे क्लिक करा और हमारे सामने यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का पूरा रिक्वायरमेंट खुल गया कि डीयू में कौन से कोर्स में एडमिशन लेने के लिए क्या-क्या पेपर पढ़ के जाना पड़ेगा। ये पूरा का पूरा बायोडेटा यहां पर खुल चुका है। आप इसको डायरेक्ट देखोगे, इसके हिसाब से सब्जेक्ट की तैयारी करोगे और इसी, इसी पेपर का एडमि-, मतलब पेपर दोगे और इसी के बेसिस पे आपका एडमिशन होगा। और लास्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट है कि 250 plus universities are in CUET 2024। अगर तुम इस आर्टिकल को पढ़ोगे तो यहां पे डायरेक्ट लिख रखा है अराउंड 250 यूनिवर्सिटीज, मतलब 250 से भी ज्यादा यूनिवर्सिटीज इस साल CUET एग्जाम में पार्टिसिपेट कर रही है, 250 से भी ज्यादा। तो कहीं ना कहीं एक एडवांटेज है कि इतने सारे यूनिवर्सिटी का तुम्हारे पास ऑप्शन है, लेकिन एक डिसएडवांटेज यह है कि इनमें से टॉप यूनिवर्सिटी मात्र 6-7 है बस। उसके अलावा जितने भी यूनिवर्सिटी है वो भारत के अलग-अलग कोने में है, पता नहीं किस शहर में किस गांव में है, तो तुमको वहां पढ़ने जाना पड़ेगा, तुम सोच लो। तो ये माइंड पहले से बनाकर रहना, इसीलिए कहीं ना कहीं ऑनलाइन लर्निंग ज्यादा बेटर माना जाता है अगर तुम्हारा डीयू में एडमिशन ना हो तो भी, ओके, हो तो भी तुम कर सकते हो पैरेलली डुअल डिग्री, और नहीं हो तो तो करना ही चाहिए, समझ गए? इसीलिए मैं बोल रहा हूं। बाकी तुम देखो ऑनेस्टली, अब जिसको जाना है वीडियो से बंद करके जा सकते हो। ऑनेस्टली एक बात बोल रहा हूं दिल से, अगर मुझे कुछ तुम्हें बेचना होता, तुम अगर ये तुम अभी तक अगर तुमको ऐसा लग रहा है कि भैया आप तो बिक गए, आप तो लुट गए, ऐसा वैसा नहीं। This video is not sponsored by collegevidya.com. I am a partner of collegevidya.com, guys. मैं पार्टनर हूं उनका, और मैं किसी ब्रांड के साथ अगर पार्टनर बनूंगा, अगर किसी ब्रांड के साथ, तो सोच समझ कर बनूंगा ना, नहीं तो एडटेक वाले आजकल पता नहीं कैडम कितने सारे एकेडमी वगैरह है ये वो, सोच लो तुम, है ना, कितने सारे 227 427 वाले बहुत सारे ऐसे चैनल है जो पता नहीं कितने कितने पैसे ऑफर करने को रेडी है, बट मैंने नहीं लिया, because मैं अगर कोई प्लेस पे जा रहा हूं, कोई चीज तुम्हें दे रहा हूं तो एकदम वैल्यू देना चाहता हूं, उससे वैल्यू निकलना चाहिए, नहीं तो नहीं। मेरे ऑडियंस को मैं कुछ भी बेचकर अगर निकलना होता ना, तो शायद अभी टेलीग्राम पे फ्री में चीजें नहीं बैठ के दे रहा होता, फ्री में आकर टेलीग्राम पे नहीं बोल रहा होता, फ्री में ज्ञान नहीं दे रहा होता, उसके भी पैसे लेता शायद मैं, ठीक है। बाकी इट्स अप टू यू, तुम इन चीजों को कैसे लेते हो वो तुम पे डिपेंड करता है, लेकिन कमेंट जरूर करना कि तुम कितना एक्साइटेड हो CUET एग्जाम के लिए और तुम मेरे साथ जुड़े रहो। बात खत्म। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, thank you so much for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you, tata, bye bye, जय हिंद।